नौ दिन की नवरात्रि और फिर नवरात्रि के आखिरी दिन वो हुआ जिसका न होने की तैयारी प्रदेश और शासन और प्रशासन ना जाने कितने दिनों से करते चले आ रहे थे। लेकिन अब दशहरा के दौरान हुई हिंसा के बाद तो यही लग रहा है कि प्रशासन सिर्फ दिखावे के तौर पर ही तैयारियां कर रही थी। हालांकि सीएम योगी ने पूरे मामले पर सख्ती से निपटने के निर्देश दिए। बता दें कि उत्तर प्रदेश के Bahraich में रविवार को हिंसा में बाईस साल के रामगोपाल मिश्रा की गोली लगने से मौत हो गई। इसके बाद पूरे इलाके में तनाव फैल गया। सोमवार की सुबह पोस्टमार्टम के बाद मृतक रामगोपाल मिश्र के परिवार ने उनके शव का अंतिम संस्कार करने से इनकार कर दिया और शव को लेकर परिजन और भीड़ तहसील में प्रदर्शन के लिए आगे बढ़ गए। इस दौरान लोगों ने पुलिस को भी घेर लिया, गाड़ियां फूंक दी गई और दुकानों में आग लगा दी गई। हालांकि पूरे इलाके में अब माहौल शांत है, लेकिन स्थिति अब भी तनावपूर्ण है। मृतक के गांव में किसी को नहीं जाने दिया जा रहा है। गांव के बाहर इकट्ठा प्रदर्शनकारियों को पुलिस हटा रही है। हल्का बल का भी प्रयोग किया जा रहा है। सूत्रों की माने तो परिजनों ने अंतिम संस्कार भी कर दिया है। अब आपको बताते हैं हिंसा भड़कने की पूरी कहानी। बता दें, हर साल की तरह इस साल भी मुस्लिम बहुल इलाके से जुलूस गुजर रहा था। तभी हिंसा की शुरुआत डीजे पर आपत्तिजनक नारे लगाने की वजह से हुई। आरोप यह भी है कि मृतक रामगोपाल ने एक जगह हरा झंडा उखाड़कर भगवा झंडा भी फहराया था, जिसके बाद आपत्तिजनक नारेबाजी और तेज हो गई। जिस इलाके में नारेबाजी की जा रही थी वह मुस्लिम बाहुल्य इलाका था। आपत्तिजनक नारेबाजी सुनने के बाद दोनों पक्ष आमने सामने आ गए और देखते ही देखते पत्थरबाजी शुरू हो गई। पत्थरबाजी के दौरान ही दूसरे पक्ष की ओर से फायरिंग की गई, जिसमें राम गोपाल को गोली लगी और उसकी जान चली गई। राम गोपाल के अलावा कुछ और लोगों की गोली लगने की सूचना है, हालांकि अभी इसकी पुष्टि नहीं की गई है। इस घटना में कई लोग घायल हैं। तीस उपद्रवियों को हिरासत में लिया गया। महाराजगंज के कबड़िया टोला में समुदाय विशेष के दस घरों में आग लगाई गई है। अब आपके मन में यह सवाल आ रहा होगा कि राम गोपाल कौन था, तो बता दें कि हिंसा में जान गंवाने वाले बाईस साल के राम गोपाल की दो महीने पहले ही शादी हुई थी। राम गोपाल के परिवार में उसके माता पिता और एक बड़ा भाई है। राम गोपाल घर का छोटा बेटा था। मृतक के घर की आर्थिक स्थिति ठीक नहीं है। फिलहाल परिवार मुख्यमंत्री से मुलाकात पर अड़ा हुआ है और आरोपियों का एनकाउंटर करने की मांग कर रहा है। क्षेत्रीय विधायक सुरेश्वर सिंह ने परिवारजनों से मुलाकात की और भरोसा दिलाया कि मुख्यमंत्री से मुलाकात कराई जाएगी, दोषियों को बख्शा नहीं जाएगा। इसके बाद परिवार अंतिम संस्कार के लिए राजी हो गया। Bureau report, UP news.